हेलो एवरीवन, नमस्कार। Pariksha Plus ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रमन मिश्रा। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने आ, जो है जा रहा हूं, AHC RO आपका पेपर हो चुका है, तो जो पेपर हुआ है उसकी आंसर की के लिए सेक्शन के लिए खासकर जैसे अभी मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं जो रीजनिंग के प्रश्न हैं, इनके सही जवाब आपके क्या हैं। दूसरा सेक्शन आपका होगा जो है कंप्यूटर का सेक्शन, कि कंप्यूटर में जो आप करके आए हैं, ठीक, उनके सही जवाब क्या है। और तीसरा आपका हिंदी है। इसके बाद अभी इंग्लिश और साइंस और जीएस की आपकी अगली वीडियोस में तीन मिल जाएंगे। तीन इनको आप मैच करा सकते हैं, पेपर का स्तर क्या रहा, सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। टेस्ट सीरीज जिन लोगों ने ली थी उन्हें काफ़ी फ़ायदा मिला है, हेल्पफुल रही है टेस्ट सीरीज AHC RO की। तो देखते हैं इसमें सबसे पहले पहला जो आपका प्रश्न कह रहा है, ठीक है, रीजनिंग सेक्शन है पहला, यहीं से मतलब एक नंबर से प्रारंभ है। दो शब्दों जिनको, ठीक है, एक सिंबल दिया है रेशियो का, द्वारा अलग किया गया है और जो एक दूसरे के साथ निश्चित संबंध रखते हैं, ठीक। दिए गए विकल्पों में से उस एक को चुने जो, ठीक है, दूसरी तरफ रखा जा सके जिसके शब्दों के बीच एक समान संबंध हो। तो पहला दे रखा है तर्कस का संबंध जैसे तीर से है वैसे म्यान का संबंध आपका किससे होगा, तो इसका विकल्प राइट होगा डी, तलवार से होगा। दूसरा प्रश्न अगर देखें, श्रृंखला दी है, श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह पर क्या आएगा यह पूछा है। श्रृंखला दी है 125, 171, 263, 401 और 585। अगर इसका करेक्ट आंसर देखें तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये सेकंड ऑप्शन बी होगा, 815 आएगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन मार्क है, अगले पर बढ़े, तीसरा नंबर प्रश्न जो है आपका कह रहा है पजल से रिलेटेड है। छह दोस्त जिनके नाम ए बी सी डी ई और एफ हैं, गोलाकार मेज पर बैठे हैं दूसरी तरफ मुंह करके, तो इसमें बताना था उपयुक्त के आधार पर असत्य कथन कौन सा है, ठीक। तो इन तीनों में से अगर चारों में से देखें तो तीसरे का जो विकल्प ए आपका दिया है, ठीक है, जब आप अरेंज करेंगे तो आपको ए जो विकल्प मिलेगा ये आपका राइट नहीं है, बाकी तीनों आपके राइट हैं, तो तीन का ए सही होगा। चौथे नंबर प्रश्न का सही जवाब देखें, ठीक है, एक विशेष कोड दिया गया है, इस कोड में फिर आपको जो है कुछ चीजें बोल रहा है कि जब आप बाएं ओर से तीसरे अक्षर के बाईं ओर का सातवां अक्षर, ठीक, दाएं से तीसरे अक्षर के बाएं ओर का सातवां अक्षर संख्या या प्रतीक क्या होगा, तो चार नंबर प्रश्न का आपका सही विकल्प आएगा डी, वन आएगा, ठीक, तो इसका राइट ऑप्शन आपका डी विकल्प होगा। पांच नंबर प्रश्न में प्रूडेंट शब्द दिया था और इसमें कह रहा था कि अक्षरों के सेट बनाने हैं, उनके मध्य जो है अक्षरों की संख्या समान हो, ऐसे सेट, तो पांच नंबर का सही जवाब आपका होगा विकल्प सी, दो सेट बनेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। छह नंबर प्रश्न आपका दिया था कथन और कारक में, ठीक है, कुछ चूहे खरगोश, कुछ खरगोश मच्छर हैं, इनमें आपसे पूछ रहा था कि कौन सा इसमें से सही है निष्कर्ष आपका, तो इसका सही विकल्प आपका राइट होगा, ठीक, मतलब कथन और निष्कर्ष वाला प्रश्न संख्या आपकी छह है। छह नंबर का सही आपका जो विकल्प राइट होगा छह नंबर क्वेश्चन का, ये विकल्प आपका डी होगा। इन दोनों में से कोई निष्कर्ष आपका नहीं निकलता है। आगे बढ़ते हैं सात नंबर प्रश्न पर। सात नंबर में फिर से आपका जो है एक कोडिंग किया था विशेष और इसका जवाब पूछा था। कोड भाषा में वाक्स का कोड किया है, फिर कथन दिया है, चार कथन, इन्हीं से जो है हमें कहीं ना कहीं फाइंड आउट करना था। दो कथनों में दिया था, फिर चार विकल्प दिए हैं। तो अगर इसका सही जवाब देखें सात नंबर का, तो सही जवाब विकल्प आपका सी होगा कि एक और दो दोनों का डाटा प्रश्न देने के लिए जरूरी है। ठीक है, प्रश्न संख्या नौ अगर दे, आठ देखें तो आठ नंबर प्रश्न में आपका एक दिया है जो है रिलेशन पी इंटू क्यू का, मतलब पूरी चीजें दी, दे रखी है। इसमें पूछ रहा है A plus B plus C minus E into F का सही जो है मैं ए का एफ से संबंध क्या है, तो बी विकल्प का राइट ऑप्शन आपका होगा वो आठ नंबर प्रश्न का सही जवाब आपका होगा विकल्प ए, ये इसकी सास है। ठीक है, तो ए विकल्प जिन्होंने चुना है वो एकदम राइट है। नौ नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर किसी विशेष कोड में, ठीक है, ब्रेकिंग को लिखा जा रहा है आपका ये विशेष रूप में, और मदरली को पूछा है कैसे लिखेंगे। तो नौ नंबर अगर प्रश्न का सही जवाब देखें विकल्प आपका बी राइट होगा। मदरली के लिए जो कोड होगा ये आपका सबसे विकल्प यही उचित है। आगे बढ़ते हैं, आपका दस नंबर प्रश्न है। दस नंबर प्रश्न का अगर सही जवाब देखें, ठीक, जो इसमें अरेंजमेंट बोला था, तो इस हिसाब से आपका दस नंबर का एकदम राइट ऑप्शन होगा नाइन जो है बी यानी नाइन। अगर ग्यारह नंबर प्रश्न देखें, ग्यारह नंबर में फिगर दिया है, फिगर में पैटर्न पूछा है कि आंसर का जो है उत्तर छवि आपको बतानी है, तो इन चारों में से ग्यारह नंबर का सही जवाब हो जाता है आपका विकल्प सी। ठीक है, सी इसमें राइट है। बारह नंबर प्रश्न है, बारह नंबर बोल रहा है कि वोकेबुलरी शब्द के अक्षरों का उपयोग करके निम्न शब्दों में से कौन सा नहीं बनाया जा सकता। तो बारह नंबर में अगर देखें तो इसका विकल्प आपका राइट होगा बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अन्य जो आपके प्रश्न है, अन्य कंप्यूटर के बाद आपका स्टार्ट होगा वो, मतलब रीजनिंग के बाद कंप्यूटर के सेक्शन स्टार्ट होंगे, तो कंप्यूटर के सेक्शन को देखते हैं। बाकी अभी अन्य चीज़ें जीएस और इन सब की आ जाएंगी, ठीक है, इंग्लिश और जीएस पूरे सोल्यूशन आ जाएंगे। कंप्यूटर और ये सब देख लेते हैं हम लोग। कंप्यूटर सेक्शन की बात करें तो 117 नंबर से ये प्रश्न आपके स्टार्ट हैं। इसमें पहला कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रजिस्टर मेमोरी से पढ़ने या मेमोरी में लिखे गए डाटा या निर्देश का, अब इधर दिख नहीं रहा है, कंटेंट रखता है। अब इन चारों में से देखें तो चारों में से सही जवाब इसमें होगा आपका विकल्प ए, मेमोरी बफर रजिस्टर जो होता है, मेन काम इसका यही होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, विकल्प अगर 118 नंबर प्रश्न देखें तो इसमें 118 में आपसे पूछ रखा है कि जो आपका माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट होती है इसमें अनुवर्ती निर्देश शब्दों को किसमें लाया जाता है, तो इसका सबसे ज़्यादा विकल्प राइट जो है ये ए है। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर जो होता है उनमें इन सारी चीज़ों को लाते हैं। आगे बढ़ें अगर अगले प्रश्न पर, 19 नंबर प्रश्न है 100, इसमें बोल रहा है कि कंप्यूटर के भीतर सीपीयू और अन्य उपकरणों के कंट्रोल सूचना का वहन कौन करता, तो ये इसका 119 का आपका सही जवाब होगा ए, कंट्रोल जो आपका बस होता है ये सारी चीजें काम करता है इन सबको नियंत्रित करने का। 120 नंबर प्रश्न आपका है, ओपीसी का पूर्ण रूप पूछा था, तो ओपीसी का पूर्ण रूप आपका होता है ओपन प्लेटफॉर्म कम्युनिकेशन, ठीक है, तो विकल्प डी इसका राइट होगा। आगे बढ़ें अगले प्रश्न पर, 121 नंबर है। 121 नंबर कह रहा है कि वह कंप्यूटर जो किसी नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटरों को संसाधन प्रदान करता, निम्न में से किस नाम से जाना जाता, तो ऐसे कंप्यूटर के को हम लोग बोलते हैं आपका सर्वर, ठीक है, सर्वर ही अन्य जगह पर जो है एक नेटवर्क की भांति कार्य करता है सबको कनेक्ट करने का। 22 नंबर 100, निम्नलिखित में से किसका उपयोग किसी वेबसाइट पर लौटने वाले उपयोगकर्ता की पहचान के लिए किया जाता है, तो इसके लिए जो है 122 का सही आपका ऑप्शन होगा कुकीज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आपका है प्रश्न संख्या 123, इसमें पूछा है पावर पॉइंट जो प्रस्तुति होती है पावर पॉइंट, इसमें क्लिप आर्ट में छवियों का संग्रह किसमें होता है, कहां पर इकट्ठा होती है, तो 123 का सही जवाब आपका ए होगा, ठीक है, उपयोग करने के लिए तैयार, रेडी टू यूज में होता है। 124 नंबर कहा है निम्नलिखित में से किसका उपयोग मोबाइल धन की पहचान के लिए किया जाता है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग मोबाइल धन की पहचान के लिए किया जाता है, तो इसका 124 का जो सही विकल्प होगा ये विकल्प आपका हो जाएगा सी, ठीक, एम एम I D. 125 number पूछा है मोबाइल फोनों में I M E I में ई क्या है, जो कोड होता है, तो इसका सही जवाब होगा 125 का आपका विकल्प बी, ठीक, इक्विपमेंट। अगला प्रश्न आपका है 126 नंबर, जैसे 126 नंबर प्रश्न में आपसे बोल रहा है, अब आपको दिख भी रहा होगा, निम्नलिखित में से कौन सा ई कॉमर्स व्यापार का लाभ नहीं है, तो 126 नंबर का सही आपका ऑप्शन होगा विकल्प ए, उच्च प्रारंभिक लागत जो होती है, यही आपकी जो है सही ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं 127 नंबर प्रश्न, 127 नंबर कह रहा है एक्सेल स्प्रेडशीट किसमें मदद करता है, तो 127 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा डी विकल्प, इन सभी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद 128 नंबर प्रश्न, आपके कंप्यूटर तक अनधिकृत जो है अनधिकृत अगर पहुंच को रोकना है तो कौन सा जो है प्रॉक्टिवल आप जो है वाल यूज करेंगे, तो इसमें से सही जवाब जो 128 नंबर है, 128 का सही जवाब आपका होगा ये फायरवॉल, ठीक है, विकल्प बी आपका राइट होगा। उसके बाद है 129 नंबर प्रश्न, इसमें पूछा है कुछ विशेषताओं से संबंधित है, ठीक है, तो इसका सही जवाब अगर देखें तो इसका सही जवाब 129 नंबर प्रश्न का आपका होगा विकल्प बी, रीड ओनली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले नंबर 130 पर, ये बोल रहा है कौन सी ऑनलाइन भुगतान प्रणाली है, ठीक, तो इसमें अगर सही जवाब देखें कि इनमें से कौन सी ऑनलाइन भुगतान प्रणाली है, तो इसका जो है जवाब थोड़ा सा डी विकल्प आपका, यानी एफ टी नेफ्ट बोलते हैं, ठीक है, इसके बारे में जानते ही हैं। 131 नंबर कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी टोपोलॉजी नेटवर्क की एक व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक नोड केंद्रीय हब स्विच या केंद्रीय कंप्यूटर से जुड़ा होता है। तो 131 नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा ए विकल्प, स्टार, ठीक है, ये स्टार बोलते हैं। आगे है 132 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, बोल रहा है एमएस पावर पॉइंट में एक नई प्रस्तुत बनाने के लिए कौन सा शॉर्टकट इस्तेमाल करते हैं। इसमें शॉर्टकट की, की पूछा था, तो 132 का विकल्प आपका डी होगा, ठीक है। कंट्रोल प्लस एन आप जब अप्लाई करते हैं तो यह वो उसके द्वारा ऐसा होता। पावर पॉइंट प्रदर्शन में सभी स्लाइड्स के लिए एक समान पृष्ठभूमि छवि दिखावट का प्रयोग करने के लिए किसका जो है चुनाव करते हैं, तो इसमें 133 का सही विकल्प आपका हो जाएगा बी विकल्प, यानी अप्लाई टू ऑल, ये विकल्प सही है। 134 नंबर प्रश्न में इंपैक्ट प्रिंटर को पूछा है कि कौन सा उदाहरण नहीं है, तो 134 का सही जवाब विकल्प डी होगा, लेजर आपका, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है 135 नंबर, 135 पूछा है पीएनजी का पूर्ण रूप पूछा है, तो 135 का सही जवाब आपका विकल्प डी होगा, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स बोलते हैं पीएनजी को। 136 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बोल रहा है डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग लैंग्वेज एक्सएमएल में एक्स से क्या आशय, तो इसका आशय जो होता है, ठीक, इसको बोलते हैं एक्सटेंसिबल, ठीक है। तो विकल्प सी वाले जो लोग चुने हैं वो एकदम सही है। इसके बाद हिंदी प्रश्नों की अगर हम बात करें तो हिंदी में उसने दिया है, जैसे 137 नंबर प्रश्न आपके सामने है, चार विकल्पों में तीन के लिंग समान है, विसंगत को चुने, तो आप कविता, मिठाई और जो प्यास है ये तीनों के तीनों आपके स्त्रीलिंग में आते हैं, पहाड़ आपका पुल्लिंग आता है, तो बी विकल्प वाले आपके सही हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, 138 नंबर एक गद्यांश दिया है, ठीक है, गद्यांश में पूछ रहा है कि इसमें जब आप इसको पढ़ेंगे, पेपर तो आपने दिया ही है, तो इसमें जो है विकल्प बी राइट है, जो आपका पहला इससे गद्यांश से संबंधित है। अन्य चीजें इसकी देखें, ठीक है, एक सौ जो है उनतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा है, अकर्मक क्रिया चुने, तो इसमें भी ये अकर्मक जो दिया है ये हंसना विकल्प आपका अकर्मक है, ठीक है। अन्य जितने दिए हैं ये सब, ठीक है, ये कहीं ना कहीं अन्य क्रियाओं के उदाहरण हैं, ये अकर्मक की उदाहरण हंसना है। 140 नंबर प्रश्न में पुल्लिंग शब्द पूछा था, पुल्लिंग शब्दों में नहीं आता है, ठीक है, तो इसमें देखें तो पुल्लिंग शब्दों में इसमें जो है संतान, ये स्त्रीलिंग आपका है, ठीक है, गुस्सा, हीरा, बचपन, ये सब आपके, ठीक है, पुल्लिंग में आएंगे, संतान आपकी स्त्रीलिंग में आती है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न जो इसका दिया है 141 नंबर पूछ में पूछ रहा है संधि विच्छेद से था कि उच्चारण का जो है संधि विच्छेद, तो उच्चारण का सही संधि विच्छेद उतधन चारण होता है, यानी विकल्प बी जो लोग चुने हैं वो एकदम सही है। अगला है 142 नंबर, नील कमल में आपका समास पूछ रखा है, तो नील कमल में आप जानते हैं कर्मधारय समास होता है, तो 142 का आपका राइट होगा विकल्प बी। उसके बाद 143 नंबर प्रश्न है, लोकोक्ति पूछ लिया है एक, और घड़ों पानी पड़ना, तो इसका मतलब होता है शर्मिंदा होना, ठीक है, पानी पानी हो जाना। ये विकल्प आपका जो है डी राइट होगा। आगे बढ़ें तो अगला प्रश्न चिरायु में उपसर्ग पूछा था आपका कि चिरायु में किस उपसर्ग का प्रयोग, तो चिरायु में चिर उपसर्ग है, ठीक है, आयु आपका जो है मूल शब्द है, इसमें चिर उपसर्ग लगाया जाता है। 144 के बाद 145 नंबर प्रश्न है, कौन सा अलंकार है? रहमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, ये श्लेष अलंकार का आपका उदाहरण है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 146 नंबर ज्येष्ठ का तद्भव आपसे पूछा था, तो ज्येष्ठ का तद्भव आपका जेठ होता है, ठीक है, विकल्प ए आपका एकदम राइट होगा। उसके बाद जो है अगला प्रश्न इसमें दे रखा है 147, कौन सा शब्द जो है अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द है? तो अनिवार्य का विपरीतार्थक आपका वैकल्पिक होता है, ऑप्शनल, ठीक है। अगला है आपका 148 नंबर, इसमें शुद्ध वर्तनी आपसे पूछा है, तो शुद्ध वर्तनी कर्तव्य निष्ठा, विकल्प सी चुनने वाले एकदम राइट हैं, जिन्होंने चुना है सी वो एकदम सही है। एक सौ उनचास नंबर में पूछ रहा है जो सब कुछ जानता हो, तो जो सब कुछ जानता है उसको सर्वज्ञ बोलते हैं। शत्रुघ्न का अर्थ होता है जो शत्रु का विनाश करे। 150 नंबर में फूल पूछा है कि फूल कौन सी संज्ञा है, तो फूल जातिवाचक संज्ञा होती है। तो 150 ये प्रश्न आपके हो गए हैं। बाकी इंग्लिश सेक्शन का भी आपको मिल जाएगा थोड़ी देर में, जीएस सेक्शन अभी आ जाएगा, और जो आपका साइंस है वो सारी चीज़ें मिलके अभी आपको मिल जाएंगी। तो इसको दोस्तों को भी अपने शेयर कर दें, वो लोग भी मैच मराएं, मैच कर लें, और बाकी चीज़ें जो है इसके बाद आपको मिलते रहेंगी। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भाई। पेपर जो है आंसर की आपकी अच्छी मैच हो जाए और सभी का सिलेक्शन हो जाए। <laughs>